दोस्तों, हर किसी की कोई ना कोई फेवरेट एक्ट्रेस ज़रूर होती है जिसके बारे में जानना भी दिलचस्प लगता है, लेकिन हमें उनके बारे में कुछ ज़्यादा नहीं पता होता। तो दोस्तों, आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको उन अभिनेत्रियों से मिलवाने वाले हैं जो शादी से पहले ही प्रेग्नेंट हो चुकी थी। और अगर आप भी जानना चाहते हैं कि आखिर कौन सी है वो अभिनेत्रियाँ, तो जानने के लिए वीडियो के एंड तक बने रहें और साथ ही इस वीडियो को एक लाइक करना ना भूलें। दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं ऐश्वर्या राय बच्चन की। तो आपको याद ही होगा, साल 2012 में करीना कपूर की फिल्म आई थी जिसका नाम था हीरोइन, जिसमें करीना कपूर लीड रोल में थी। लेकिन क्या आपको पता है, करीना कपूर से पहले इस फिल्म के लिए ऐश्वर्या राय को साइन किया गया था और इसी बीच निर्माताओं को ऐश्वर्या के प्रेग्नेंट होने की खबर लग गई। तब उन्होंने ये बात फिल्म के निर्देशक को बताकर फिल्म बीच में ही छोड़ दी और इसके बाद फिल्म मेकर को काफ़ी भारी नुकसान हुआ, क्योंकि मधुर भंडारकर ने ऐश्वर्या के साथ कुछ दिन तक शूटिंग भी कर ली थी और बाद में करीना कपूर को लेकर उस फिल्म को पूरा किया गया। रानी मुखर्जी। दोस्तों, बॉलीवुड की खूबसूरत अभिनेत्री रानी मुखर्जी का नाम भी इस लिस्ट में आता है। मीडिया से मिली जानकारी से पता चलता है कि जब साल 2014 की फिल्म मर्दानी की शूटिंग ये कर रही थी तब वो प्रेग्नेंट हो चुकी थी। हालांकि उस दौरान उन्होंने फिल्म की शूटिंग को बीच में नहीं छोड़ा और फिल्म की शूटिंग पूरी की। दोस्तों, इस लिस्ट में बेबो यानी करीना कपूर का नाम भी शामिल है। आपको बता दें कि जब करीना कपूर फिल्म वीरे दी वेडिंग की शूटिंग कर रही थी तो उस दौरान वो प्रेग्नेंट थी। प्रेग्नेंट होने के बावजूद इन्होंने अपनी फिल्म की शूटिंग को नहीं रोका, बल्कि समय पर पूरा किया। उसके बाद इन्होंने डॉक्टर की एडवाइस के अनुसार से आराम भी किया। जया बच्चन। दोस्तों, साल 1975 में आई बॉलीवुड की सुपरहिट फिल्म शोले की शूटिंग के दौरान ही अभिनेत्री जया बच्चन प्रेग्नेंट हो गई थी। शूटिंग में जया बच्चन ने सफ़ेद रंग की साड़ी पहनी हुई थी, जिसमें उन्होंने अपने पेट को छुपा कर रखा था। हालांकि शूटिंग के दौरान किसी को इस बारे में नहीं पता चला था, लेकिन कुछ महीनों बाद ही उन्होंने अभिषेक बच्चन को जन्म दिया। काजोल। दोस्तों, साल 2010 में फिल्म वी आर फैमिली की शूटिंग के दौरान काजल प्रेग्नेंट हो गई थी और इस फिल्म में काजोल तीन बच्चों की मां का रोल निभाते हुए नजर आई थी। प्रेग्नेंट होने के बाद भी काजोल ने न सिर्फ फिल्म की शूटिंग पूरी की, बल्कि इन्होंने प्रमोशनल इवेंट्स में भी हिस्सा लिया। अजय देवगन चाहते थे कि काजोल आराम करे, लेकिन डिलीवरी के कुछ महीने पहले तक काजोल लगातार काम करती रही। जूही चावला। दोस्तों, बॉलीवुड की चुलबुली अभिनेत्री जूही चावला साल 2001 की फिल्म आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया के दौरान ही पहली बार प्रेग्नेंट हो गई थी, लेकिन इन्होंने फिल्म की शूटिंग पूरी की और जूही चावला झंकार बीट्स की शूटिंग कर रही थी तब वो दूसरी बार प्रेग्नेंट हो गई। हेमा मालिनी। दोस्तों, बॉलीवुड में ड्रीम गर्ल के नाम से मशहूर होने वाली अभिनेत्री हेमा मालिनी का नाम भी इस लिस्ट में शामिल है। सोशल रिपोर्ट की माने तो फिल्म रजिया सुल्तान की शूटिंग के दौरान ये प्रेग्नेंट थी, हालांकि इसके बावजूद भी इन्होंने शूटिंग बीच में नहीं छोड़ी।
श्रीदेवी। दोस्तों, अपनी अदाओं से सभी को दीवाना बनाने वाली श्रीदेवी के बारे में जब खबर आई कि वह शादी से पहले प्रेग्नेंट हो चुकी है तो लोगों में एक सनसनी सी फैल गई थी। लेकिन श्रीदेवी ने यह खबर मीडिया से छुपाई नहीं और खुद इस बात पर सहमति जताई। श्रीदेवी उस समय प्रेग्नेंट हो गई थी जब बोनी कपूर का अपनी पहली पत्नी से तलाक भी नहीं हुआ था। बाद में दोनों ने साल उन्नीस सौ छियानवे में शादी कर ली और शादी के कुछ महीनों बाद ही श्रीदेवी ने अपनी बेटी को जन्म दिया। तो दोस्तों, इन अभिनेत्रियों में से आपकी कौन सी अभिनेत्री फेवरेट है? आप हमें उनका नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं।